बहुजन समाज पार्टी को लोगों का तथा विविध संगठनों का जनसमर्थन लगातार प्राप्त हो रहा है। अब इसी कड़ी में उत्तर प्रदेश के 10 विविध राजनीतिक पार्टियों ने बहुजन समाज पार्टी को बिना शर्त सपोर्ट करने का ऐलान किया है। इंडिया जनशक्ति पार्टी अवधेश पांडे राष्ट्रीय अध्यक्ष, पचासी परिवर्तन पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ओम प्रकाश बागी, विश्व शांति पार्टी के अंबिका प्रसाद सोनकर राष्ट्रीय अध्यक्ष, संयुक्त जनादेश पार्टी बबलू श्रीवास्तव राष्ट्रीय अध्यक्ष, आदर्श संग्राम पार्टी गौतम भारती संस्थापक राष्ट्रीय अध्यक्ष, अखंड विकास भारत पार्टी रितेश श्रीवास्तव राष्ट्रीय अध्यक्ष, सर्वजन आवाज पार्टी कर्नल राजेंद्र यादव राष्ट्रीय अध्यक्ष, आधी आबादी पार्टी डॉक्टर अरुणा सिंह राष्ट्रीय अध्यक्ष, जागरूक जनता पार्टी मिथिलेश चौबे राष्ट्रीय अध्यक्ष, सर्वजन सेवा पार्टी कमाल पाशा राष्ट्रीय अध्यक्ष। Satish Chandra Mishra के कार्यालय की तरफ से जारी बयान के अनुसार इन पार्टियों के राष्ट्रीय अध्यक्षों ने कहा, प्रदेश की जनता पूरी तरह से बीजेपी और एसपी से प्रताड़ित हो चुकी है। एक पार्टी है जो गुंडों का समर्थन करती है और दूसरी पार्टी गुंडों को संरक्षण देती है। विकास इन दोनों पार्टियों के शब्दकोश में है ही नहीं। अगर इस प्रदेश का विकास सही मायने में किसी पार्टी ने किया है तो वो बहन कुमारी मायावती के नेतृत्व में BSP ने किया है। इसी दौरान BSP महासचिव ने कहा कि BSP की प्रमुख और उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री मायावती जी की नीतियों से प्रेरित होकर इन पार्टियों ने बहन जी को उत्तर प्रदेश का पांचवीं बार मुख्यमंत्री बनाने का संकल्प लेते हुए BSP को अपने हृदय से पूर्ण रूप से समर्थन दिया है। Satish Chandra Mishra ने इस अवसर पर ट्वीट करते हुए लिखा है कि उन्हें पूरा विश्वास है कि सभी के समर्थन व सहयोग से बहुजन समाज पार्टी को और ऊर्जा व गति मिलेगी तथा सब मिलकर जनता के आशीर्वाद से UP में पांचवी बार बहन जी को मुख्यमंत्री बनाएंगे, जिससे उत्तर प्रदेश पुनः प्रगति व समृद्धि के मार्ग पर तेजी से आगे बढ़ेगा। वहीं बहुजन समाज पार्टी ने उत्तराखंड विधानसभा चुनाव 2022 के लिए प्रत्याशियों की पहली सूची भी जारी कर दी है। पहली लिस्ट में सैंतीस सीटों पर प्रत्याशी उतारे गए हैं। पार्टी ने गंगोत्री से बुद्धिलाल तो बद्रीनाथ से मुकेश कोशवाल पर दांव खेला है। गौरतलब है कि उत्तराखंड में बहुजन समाज पार्टी का मजबूत जनाधार रहा है। इस बार पार्टी ने यहां की सभी सत्तर सीटों पर अपने बूते चुनाव लड़ने की घोषणा की है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अल्पसंख्यक बहुजन समाज पार्टी का मजबूत वोट बैंक रहा है। यही कारण भी रहा है कि राज्य गठन के बाद जो पहले विधानसभा चुनाव हुए उसमें बहुजन समाज पार्टी कांग्रेस व भाजपा के बाद आठ सीटें जीतकर प्रदेश में तीसरी ताकत के रूप में बहुजन समाज पार्टी उभरकर सामने आई थी।